गाइस, कोरोना वायरस इस टाइम पूरे देश में बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है और जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है उन्हें बहुत जल्दी असर कर रहा है। इसलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ immunity boostermilkshake, जो आपको पीने में भी टेस्टी लगेगा और आपकी इम्यूनिटी को भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाएगा। बड़े से लेकर छोटे तक सभी के लिए है ये, तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं। चलिए रेसिपी को शुरू करेंगे। पहला यहाँ पर हमारा milkshake है horlicks milkshake. मैंने यहाँ पर हॉर्लिक्स चॉकलेट फ्लेवर का लिया है, आप किसी भी फ्लेवर का ले सकते हैं जो आप पसंद करते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चों का हॉर्लिक्स यूज़ करेंगे। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं जैसे किसी जेंट्स के लिए, तो आप जो है बड़ों का हॉर्लिक्स यूज़ करेंगे। जैसे कि हॉर्लिक्स प्रोटीन प्लस आता है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो भी पसंद करें वो ले सकते हैं। अगर आप लेडीज़ के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर आप वोमेन हॉर्लिक्स का यूज़ करेंगे। उसके बाद हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और उसमें दो चम्मच हॉर्लिक्स ऐड करेंगे। साथ में हम लोग यहाँ पर एक ग्लास दूध डालेंगे। दूध हमें यहाँ पर एकदम ठंडा यूज़ करना है और ध्यान रखिए कि बॉयल किया हुआ दूध होना चाहिए, कच्चा दूध हमें यूज़ नहीं करना है। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे डेयरी मिल्क चॉकलेट। तो ये पाँच रुपये वाली जो पैकेट आती है मैंने उसका यूज़ किया हुआ है। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आपका milkshake बनेगा। साथ में हम लोग यहाँ पर एक क्यूब डालेंगे वैनिला आइसक्रीम, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इसी के साथ ठंडा करने के लिए यहाँ पर बर्फ़ के दो टुकड़े डाल दीजिए। आप जितना ठंडा करना चाह रहे हैं उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं बर्फ़ के टुकड़े। साथ में हम यहाँ पर डालेंगे मिठाई मेट यानी कंडेंस मिल्क। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रखिए कि हॉर्लिक्स मीठा होता है। तो एक चम्मच मैंने यूज़ किया हुआ है। अब हम लोग कैप लगा करके इसे एक बार ग्राइंडिंग जार को चला देते हैं ताकि ग्राइंड हो जाए। उसके बाद इसे हम लोग सर्व करेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है पीने में, सभी को बहुत पसंद आता है। इसे डेकोरेट करने के लिए थोड़ा सा ऊपर से हम लोग हॉर्लिक्स डाल देंगे इस तरीके से। और, और ज़्यादा सजाना चाह रहे हैं आप यहाँ पर तो चॉकलेट को जो है ना थोड़ा सा चॉप करके यूज़ कर सकते हैं। तो आपका ये horlicks milkshake रेडी हो गया है। दूसरा हमारा यहाँ पर milkshake है bournvita milkshake. इसे भी बनाने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और सभी को बहुत पसंद आता है, तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे आप, दो चम्मच बॉर्नवीटा ले लीजिए, बड़े छोटे जिसके लिए बनाना चाह रहे हैं उस हिसाब से बॉर्नवीटा लीजिए। दो चम्मच ऐड करने के बाद एक चम्मच हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे चीनी। ध्यान रखिए कि बॉर्नवीटा मीठा होता है। साथ में एक गिलास यहाँ पर हम लोग दूध डाल देंगे।
इसी के साथ यहाँ पर ठंडा करने के लिए दो टुकड़ा बर्फ़ का डाल दीजिए और उसके बाद जो है कैप लगा करके इसे हमें ग्राइंड कर देना है। कुछ सेकंड ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। साथ में अगर आप चाहें यहाँ पर तो वेलिना आइसक्रीम का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने एक क्यूब यूज़ किया हुआ है। अगर नहीं है आपके पास तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर यह हमारा bournvita milkshake बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही सिंपल सा है, फटाफट बनता है। तो इसे डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वेलिना आइसक्रीम का, ताकि ये देखने में ज़्यादा अच्छा लगे। जब देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है ना, बच्चे फटाफट उठा करके पी जाते हैं। वैसे काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जो हॉर्लिक्स और बॉर्नवीटा पसंद नहीं करते हैं, तो आप उन्हें इस तरीके से बना करके सर्व कर सकते हैं। थोड़ा सा बॉर्नवीटा ऊपर से छिड़काव कर दीजिए। चलिए अब मैं आप लोगों को यहाँ पर तीसरा milkshake बनाना बताती हूँ। तो ये milkshake हम लोग बनाएंगे chyawanprash का। chyawanprash में बहुत ही ज़्यादा इम्यूनिटी पाई जाती है। अभी तो जो chyawanprash आ रहा है उसमें दो गुना इम्यूनिटी मिलती है, तो आप इसे ज़रूर बना करके ट्राई करिए। काफ़ी लोगों को chyawanprash का फ्लेवर नहीं पसंद होता, इनफैक्ट मुझे खुद नहीं पसंद है chyawanprash का फ्लेवर, इसलिए मैं तो हमेशा milkshake बना करके यूज़ करती हूँ। तो मुझे लगा कि आपको भी बताना चाहिए, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार ले लिया है। उसमें एक गिलास दूध डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पर हम लोग एक चम्मच chyawanprash डालेंगे। क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है chyawanprash की। साथ में और ज़्यादा टेस्ट लाने के लिए हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कंडेंस मिल्क, जिससे कि chyawanprash का फ्लेवर चेंज हो जाएगा। उसके बाद जो है ठंडा करने के लिए दो तीन टुकड़े बर्फ़ के डाल दीजिए, या फिर आप इसके बिना भी बना सकते हैं। अगर आप ठंडा नहीं पसंद करते तो इसके बिना भी बनाया जा सकता है। साथ में हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा वेलिना आइसक्रीम डाल देते हैं। अगर आप कोई और आइसक्रीम पसंद करते हैं वेलिना के अलावा तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग कैप लगा करके ग्राइंड कर देंगे और हमारा जो है ये बढ़िया सा टेस्टी chyawanprash milkshake बन करके रेडी हो जाता है। इसे डेकोरेट करने के लिए थोड़ा सा चॉकलेट हम लोग यहाँ पर क्रश करके यूज़ कर देंगे, या फिर आप जो है यहाँ पर chyawanprash ऊपर से डेकोरेट करने में यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर बहुत ही सिंपल, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और काफ़ी ज़्यादा इम्यूनिटी से भरा हुआ तीन तरीके का milkshake बनाना बताया है। आप इसे ज़रूर अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करेंगे। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.